लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले चेतावनी दी है इस से पहले रविवार को दिल ली उत्तर प्रदेश पस्चिम बंगाल और आंधर प्रदेश में भारी बारिश हुई और इस तूफान और तूफान के चलते देश में मोहतों की संख्या बढ़कर पचातर हो गई है दूसरी ओर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी और कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांदी ने देश के कई हिस्सों में हुई तेज गर्मी के कारण जीवन के नकसान के बारे में दुख व्यक्त किया आज के छे राज्यों में 50-60 किलोमीटर की हवाएं मौसम में भागने जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उतराखंड के सुदूर इलाकों में तेज हवाओं के साथ तूफान और बादलों की चेतावनी दी है इन चेत्रों में हवा 50-70 किमी प्रतिगंटे चल सकती है पंजाब, हरियाना, चंडीगड, दिल्ली, उतर प्रदेश, पस्चिम बंगाल, जारखंड, असाम, मेघाल, नागालैंड, मनिपूर, मिजोरम, त्रिपुरा, तेलंगाना, रायलसीमा, दक्षणी करनाटक, तमिलना और पुडू चेरी में तेज हवाओं के साथ साथ टाइफून चले गए, इसके आलावा, ओडिशा के दूर दराज के चेत्रों में भारी बारिश, चितवनी, राजस्थान के कई चेत्रों में धूल तूफान बढ़ सकती है, खल 15 माई के लिए जारी चितवनी, जम्मू कश सुमें तेज हवाओं के साथ एक तूफान चेतावनी दी गई है, राजस्थान हो और विदर्ब के कुछ शेत्रों में थो इससे पहले मौसम विभाग ने कहा था कि उत्तर भारत के कई राजियों के साथ पस्चमी अशान्ती, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल उत्तर प्रदेश के प्रभाव के साथ तूफान और तूफानों से धमकी दी गई है, मौसम विभाग ने सत्तर किमी प्रति घंटे के तूफान की चेतावनी जारी की, उत्तर प्रदेश में 50 मारे गए, उत्तर प्रदेश के राहत और संग्रक्षन आयुक्त संजे कुमार न झाल